कि आगई हेंच कर देखा और आज में इस्टृस क्रियाट congestion करने तो दोस्तों इस वीडियो को एंडर को एड तो कहीं भी किलिक कर और अगर Is Channel पर नहीं हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लईक कर देना थेका दोस्तों तो एसे में हमें सा new new style में । डेली स्टेट तेस्ट लेकर आता रहता हूं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ओके प्रैंस तो ऐसा स्टेटस बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक एप की ज़रत पड़ेगी जिसका नाम है अलाइट मोसन अगर आपके पास नहीं है तो डाउनलोड कर लेना मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन वॉक्स में लिंक मिल जाएगी या फिर मेरे टेलिग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा उपत पीन किया रहेगा ओके दोस्तों तो इतना करने काद आपको क्या करना है मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन वॉक्स से दो प्रोजेक्ट की लिंक मिलेगी दोनों को डाउनलोड कर लेना और अलाइट मोसन में इंपूट कर लेना है अगर अलाइट मोसन म कर लेना ओके दोस्तों सो इतना करने काद आपको शीमपल सा क्या करना है जो भी मेरा आपके पास अलाइट मुसने फे उसे ओपन कर लोगे और ओपन करने काद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा तो सिंपल साब को यहां पर प्रोजेक्ट का उप्शन दिख आएगा तो आपको सिंपल सा क्या करना है दोस्तों यहां पर फोटो लगानी है अब फोटो लगाने के लिए नीचे आपको प्लस का इकन मिल जाएगा तो इस प्लस का इकन पर क्लिक करना है उसका यहां पर मीडिया का उप्शन मिलेगा तो मीडिया के उप्शन पर क्लिक कर तो जितने भी फोल्डर है आपके मॉंबाइल में सारे फोल्डर से ओपन होकर आ जाएंगे जिस फोल्डर में भी आपकी फोटो उस फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना और अगर आपके पास फोटो ही नहीं है तो आप मेरे टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पे चले जाओ वहाँ पर उपर पिन के आओ मिल जाएगा जो की अनलिमिटेट फोटो है 400-500 फोटो डाउनलोड कर सकते हूँ ओके दोस्तों तो अब फोटो लगाने के लिए सिंपल सामें फोटो पर क्लिक कर देना है उसके बाद उपर त्री डोट दिखेंगे इस त्री डोट पर क्लिक करना है पाचवे नमबर पर मिल जाएगा फिल कम पोजिसन नहीं रहा तो इस पर क्लिक कर देना उसका दी स्तीर क इसे अरे करना है एक ही पर क्लिक करना है और फोटोस लगा देना है ऐसे तरह से फोटोज लगा ज़िए मैं आपके पूरी हेलप करूंगा जो भी फ्रोब्लम आएगी वह पूरि हेलप करूंगा ठीके धूस्तों सो चलिए मैं जल्दी से आपको सारी फोरो लगा कर बता देता हूं इसी तरह से ओके फ्रेंट्स हो तो मैंने इस तरह से ऊर्प्रो लगा लिए उप अँड़ाने के ना सब्सक्रांपर बहुत हुआ। फिर आपको एक बर और तीर की निशान पर क्लिक करना है अगली फोटो पर जाना है और इस फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर यह वाला effect पेस्ट कर देना है ठीक है दोस्तों तो इन दो फोटो पर इस तरह से effect पेस्ट करना है और अगली फोटो छोड़ देना है फिर आपको दो सो फेक्ट लास्टे तक लगा कर बता कर लेता हूं थो ठोड़ासा अब वेट की जब तक के लिए मैं आपको जल्दी जल्दी एफिक्ट लगा कर बता देता हूं तो वीडियो को थोड़ा से स्किप कर लेते हैं दोस्तों वरना वीडियो ज्ढ़ा सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों और इस्टाग्राम पर आपको लास्ट वाले फोटो पर आ जाना है लास्ट वाली फोटो पर इस तरह से करना एपके टरशन पर क्लिक करना और तरी डौट पर क्लिक करके यहां से ओपी फैक्त करना उसका नहीं सब으면 करना ऊपन कर लेना है इस तरह सागशलै आ आ जाना आए अग्ए आने को यहाँए पर आपको तो दो पैंट साथ सेकंड पर यह वाली फोटो मिलेगी तो उपर स्क्रोल करोगे यहां पर यह फोटो मिल जाएगी तो आपको क्या करना इस फोटो पर क्लिक करना है एफेक्ट पर क्लिक करना है और त्री डोट पर क्लिक करके यहां पर भी यह वाला इफेक्ट कर देना फिर आपको दो फोटो चोड़ने का थोड़ी सी बड़ी साइज में फोट आएगी तो फोटो पर यह वाला एक्ट पेस्ट कर देना तो यह प्रोसेस भी आपको लास्ट तक कर लेना इसी तरह से ठीक है दोस्तों यहां पर लास्ट लास्ट तक करना यह दो फोटो चोड़कर एक फ तरह से पेस्ट कर लेंगे उसकाद हमें यहां से बेग चले जाना है से कि फेक्ट को ओपन करना है और फ़र्ष्ट वाला यह ग्रूप से मिलेगा इस पर क्लिक कर देना और इस वाले उप्षन पर क्लिक करना यहां पर और कॉपी लियर कर लेना उसकाद यहां साब को बेग जा जाना है और बेख जाने का से की टेक्ट को फिर से ओपन करना और उपर त्री लियर मिलेगी इस तरह से तो तीनों को इस तरह से स्लेक्ट करना उसके बाद इस वाली option पर click कर देना और यहां से copy 3 layer कर लेना उसके बाद खाली जग़में touch करना और यहां से बैख आ जाना पीश आ जाना उसका फिर से bitmasp's को open कर लेना और open करने का इस वाली option पर click कर देना और यहां पर चोथे नमर पर मिलेगा paste क Bak année तो option पर click करना और इस तरह से लास्ट में आजाना सबसुपर वाली लियर पर क्लिक करना इस वाले ओप्षन पर क्लिक करना और फिर निची वाली लियर पर क्लिक करना इस वाले ओप्षन पर क्लिक करना और तीसरी लियर को भी इस तरह से लास्ट तक लियाना उसका दापको इस ओप्षन पर क